आप देख रहे हैं NMT News और आपको रखे सब से आगे काजल हिंदुस्तानी के खिलाफ फिर एक केस दर्ज हुआ है हिंदु राष्टवादी काजल सिंगला पर हेट स्पीच के मामले में FIR दर्ज की गई है उन पर आरोफ है कि उन्होंने मुंबई से सटे मीरा रोड इलाके में भड़काव भाशन दिया है इसे सामाजिक सोहार्थ बगडने का खत्रा था ठाने जिले के मीरा रोड इलाके में 12 मार्च को सकल हिंदु समाज द्वारा हिंदु आक्रोस मोर्चा कायवजन किया गया था इसके स्टोन ग्राउंड में हुए एक कारिक्रा में काजल हिंदुस्तानी सामिल हुई थी इस कारिक्रा में करीब पांच से दस हजार लोगों की भीड में काजल सिंगला ने भाशन दिया था वे भाशन वेहद आक्रामक और भड़काव माना गया और प्रारामिक जांज के पुलिस ने आई पीसी की दारा एक सो तेपन ए और पांच सो पांच के भाग दो के तैत मामलत दर्च कर लिया पुलिस ने अपनी चांज में काजल हिंदुस्तानी के भाशन को हेट स्पीच के इस्तरका हो पाया और उसे सामाजिक सोहर्थ बिगारने वाला बताया लव जिह उन ग्राउंड में हुए कारिकरम में मुख्य वक्ता के तोर पर काजल हिंदुस्तानी ने बाशन दिया इस पर हेट स्पीच का आरूप लगा चादर वाले और फादर वाले चला रहे लव जिहाद और लैंड जिहाद उन्होंने मीरा रोड में मुसल्मानों और इसाई धर् के खिलाब कहा था कि चादर वाले और फादर वाले जैसे शब्दों का इस्तमाल किया था उन्होंने कहा था कि मेरा रोड के फेरी वाले नंपुंसंता की दवाईयां मिलाकर अपने माल बेचते हैं